Hello friends, welcome to study everyday Vijay sir. दोस्तों आज के video में हम बात करेंगे Maths के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। तो video स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कुछ शेयर करना चाहता हूं, तो ध्यान पर सुनिएगा कि तूफान में ताश का घर नहीं बनता, तूफान में ताश का घर नहीं बनता, रोने से बिगड़ा मुकद्दर नहीं बनता, दुनिया को जीतने का हौसला रखो, एक घर से कोई फकीर और एक जीत से कोई सिकंदर नहीं बनता। तो दोस्तों दुनिया को जीतने का हौसला रखो और डेली video देखिए और प्रैक्टिस करते रहिए, तो Maths बनेगा, आपसे ज़रूर बनेगा, कंपटीशन में फाइट भी करेंगे और आपका सिलेक्शन भी होगा। चलिए आपके क्वेश्चन में बात कर रहे हैं, किसी त्रिभुज के सभी antah kono ka yog कितना होगा? किसी त्रिभुज के सभी antah kono ka yog कितना होता है? तो इसके लिए बहुत ही फार्मूला है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं। इसके लिए मैंने एक फार्मूला बनाया दोस्तों। फार्मूला क्या है आपसे मैं शेयर कर रहा हूँ कि जो आपका एन है ना दोस्तों, ध्यानपूर्वक इस ट्रिक को याद कर लीजिएगा और इसे नोट भी कर लीजिए। किसी भी बहुभुज के सभी antah kono ka yog क्या बराबर क्या है trick, n minus two multiply one eighty, n minus two multiply one eighty, n minus two गुणक एक सौ अस्सी। जो आप एन जो संख्या यहाँ पर दी हुई है ये त्रिभुजों की संख्या है, जितने त्रिभुजों क्या है सभी antah kono ka yog, त्रिभुज में जितने भुजाएं होंगी ये भुजाओं की संख्या है ना कि त्रिभुजों की। तो आपका एन बराबर यहाँ पर क्या है, एन का है कि भुजाएं, भुजाएं जो है आपकी एन है यहाँ पर, जितनी भुजाएं होंगी उतना यहाँ पर एन का मान रख देना आपके आंसर। आप देखिए इसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए किसी भी त्रिभुज के antah kono ka yog कितना होगा, आप जानते हैं कि त्रिभुज में कितने भुजाएं होती हैं, तीन भुजाएं होती हैं, होती है ना। तो एन माइनस तीन हो गया, n minus two multiply one eighty, three में दो का माइनस करेंगे वन आ जाएगा, मल्टीप्लाई वन एट्टी कर दीजिए, टोटल कितना आ जाएगा वन एट्टी आ जाएगा। तो कितना होगा ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। तो त्रिभुज में antah kono ka yog कितना होता है, एक सौ अस्सी अंश होता है। इसी टाइप के अब नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखते हैं दोस्तों। इसी प्रकार यहाँ पे भी क्वेश्चन है, किसी चतुर्भुज के सभी antah kono ka yog कितना होगा। यहाँ पर चतुर्भुज दिया हुआ है दोस्तों, तो जो आपको मैंने ट्रिक बताया था ये ट्रिक सभी के लिए है, चाहे चतुर्भुज हो, चाहे अष्टभुज हो, चाहे षष्ठभुज हो, चाहे पंचभुज हो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या दिया चतुर्भुज, चतुर्भुज में आप जाते हैं एन बराबर कितना हो गया, कितनी भुजाएं होती चतुर्भुज में, चार भुजाएं होती, एन बराबर चार आ गया। यहाँ पर क्या है एन माइनस टू यानी कि फोर माइनस टू कर लेंगे, मल्टीप्लाई वन एट्टी कर लेंगे, फोर माइनस टू करेंगे टू आ जाएगा, मल्टीप्लाई वन एट्टी से कर लेंगे, एट्टीन कितना आ जाएगा, टोटल थ्री सिक्सटी डिग्री आ जाएगा। तो थ्री सिक्सटी डिग्री ऑप्शन में देखिए कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी दिया तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। तो ये ट्रिक सभी के लिए फॉलो करना है। अब देखिए नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है कि अष्टभुज के सभी antah kono ka yog कितना है, अष्टभुज के सभी antah kono ka yog कितना है। तो अब यहाँ पर देखिए अष्टभुज दिया हुआ है और आपको ट्रिक मैंने क्या बताया था, ट्रिक है कि किसी भी बहुभुज के सभी अंतर कोणों का योग बराबर कितना होता है, n minus two multiply one eighty कर देना है, ठीक है। तो n की संख्या यहाँ क्या गई, अष्टभुज दिया हुआ है, यानी कि n बराबर एट हो जाएगा। तो यहाँ पर एट रख दीजिए, एट माइनस टू कर दीजिए, मल्टीप्लाई वन एट्टी कर दीजिए, एट माइनस टू करेंगे कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, मल्टीप्लाई वन एट्टी करेंगे, सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, छः आठ अड़तालीस आठ जाएगा, बचा कितना चार यानी फोर, छः छः फोर एट टेन आ जाएगा, यानी कि one thousand eighty, one thousand eighty option number C देखिए एक हज़ार अस्सी आपका ये आ जाएगा दोस्तों। अब देखते हैं इसी टाइप का अगला क्वेश्चन। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि एक बहु योग कितना है, एक हज़ार अस्सी है, सभी एक बहुभुज के सभी अंतःकोणों का योगफल एक हज़ार अस्सी है, तो भुजाओं की संख्या क्या होगी। अब यहाँ पर क्या दिया, पहले क्वेश्चन पे मैं दिखाना चाहूंगा आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम क्या निकालते थे, आपका क्या है, n की संख्या दी रही होती है, n बराबर कितना है, n बराबर ये तीन आ गया ना आपका, तो n की संख्या दी रहती है, हमें क्या निकालना पड़ता है, कोणों का योग निकालना पड़ता है, ठीक है। तो इस प्रकार हम यहाँ पे कोणों का योग निकालना है। यहाँ पर हमारे इस क्वेश्चन, अब देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन में आपका कोणों का योग दिया हुआ है, कोणों का योग कितना है, एक हज़ार अस्सी। हमें क्या निकालना है, n की वैल्यू निकालना है, यानी भुजाओं की संख्या निकालना है। तो भुजाओं की संख्या क्या करेंगे, वही है ना आपके एग्जाम्पल क्या होता है कि एक बहुभुज के सभी अंतः कोणों का योगफल, तो योगफल आपका एक हज़ार अस्सी हो जाएगा, बराबर में क्या रख दीजिए, n minus two multiply one eighty कर दीजिए। यहाँ पर n की संख्या निकाला जाता है, आपका ये तो दिया हुआ है पहले से ही, तो इसको आप सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पर देखिए n की संख्या निकालना है आपको, ये जीरो से ये जीरो कर जाएगा, ठीक है। तो n माइनस टू बराबर क्या आ जाएगा, n माइनस टू बराबर one hundred eight upon eighteen आ जाएगा, ठीक है, one hundred eight upon eighteen आ जाएगा। तो एटीन से इसे काटेंगे तो कितना आ जाएगा, एटीन से जब इसे काटेंगे तो कितने बार चला जाएगा आपका, सिक्स बार जाएगा, सिक्स बार काउंट कर लीजिए, सिक्स बार चला जाएगा। अब यहाँ पे n minus two equal to six हो गया, n minus two equal to six आ जाएगा, टू इधर जाएगा प्लस टू में हो जाएगा, तो सिक्स प्लस टू कितना हो जाएगा, n बराबर एट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर बी में एट दिया हो तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा दोस्तों। अब देखें नेक्स्ट टाइप को, अगर दोस्तों video पसंद आए तो लाइक करें, शेयर कर दें। अब दूसरा क्वेश्चन भी देख लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन आपका कह रहा है कि एक बहुभुज के सभी अंतःकोणों का योग 2160 डिग्री है, तो बहुभुज की संख्या कितनी होगी। अब यहाँ पे भी भुजाओं की संख्या भी पूछा गया है, तो वही ट्रिक फॉलो करना है। क्या है, सभी एक बहुभुज के सभी अंतःकोणों का योग कितना है, 2160 है, तो 2160 लिख लेंगे, बराबर क्या करेंगे, n minus two multiply one eighty कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे करेंगे 2160 आपका दिया हुआ है, n minus two, n minus two multiply one eighty करेंगे, जीरो से जीरो इसे काट लीजिए, n minus two equal to क्या आ जाएगा, दो सौ सोलह बटे eighteen, two hundred sixteen upon eighteen. इसे अब जैसे काटेंगे तो कितने बार में चला जाएगा दोस्तों, ये कितने बार में चला जाएगा, बारह बार में जाएगा। अठारह एक कम अठारह, अठारह दूनी छत्तीस हो जाएगा। अब यहाँ पे आपका क्या हो गया, n minus two is equal to twelve, ये आपका टू इधर जाएगा प्लस टू में हो जाएगा, बार कितना हो जाएगा फोर्टीन हो जाएगा, यानी कि एन इजकल टू फोर्टीन हो जाएगा। अब ऑप्शन नंबर में देखिए कितना हुआ है, फोर्टीन हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी में देखेंगे फोर्टीन चौदह आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर आपको अभी video पसंद आए तो लाइक कर दें, शेयर कर दें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, ताकि जो भी video अपडेट हो तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके इन बॉक्स में, उसे क्लिक कर आप आसानी से देख सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट video मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, धन्यवाद।